Hello friends, welcome to Yaduvanshi success point. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक की सीरीज लेकर तैयार हैं हम, जो आपके हर कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए कारगर सिद्ध होने वाली है, चाहे आप किसी भी सेंटर या स्टेट के एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। तो आइए देरी ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, बच्चों में विटामिन डी की कमी से होता है। बच्चों में विटामिन डी की कमी से होता है। आपका फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा प्लेग्रा रोग। कौन सा रोग होता है? प्लेग्रा रोग होता है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। एक व्यक्ति जो वर्ण अंधता से प्रभावित है, एक व्यक्ति जो वर्ण अंधता यानी कि कलर ब्लाइंडनेस से प्रभावित है, उसे लाल रंग कैसा दिखाई देता है? आपको फ्रेंड्स बताना है क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। आपका एक व्यक्ति जो वर्ण अंधता से प्रभावित है उसे लाल रंग कैसा दिखाई देता है? आपका फ्रेंड्स सही आंसर होगा हरा दिखाई देता है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपसे फ्रेंड्स पूछा गया है विटामिन ई किसके लिए आवश्यक होता है? विटामिन ई किसके लिए आवश्यक होता है? जिस प्रकार से आप सभी फ्रेंड्स जानते हैं कि विटामिन ई है वो इसकी कमी की वजह से बांझपन और इनफर्टिलिटी और पुरुषों के अंदर नपुंसकता की बीमारी होती है। तो ये विटामिन ई है आपके लैंगिक ग्रंथियों के समन्वय गतिविधियों के लिए जरूरी होता है। आपका तीन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ड्राइंग ऑयल में बड़ी मात्रा में पाई जाती है। ड्राइंग ऑयल में बड़ी मात्रा में पाई जाती है। आपका सही आंसर होगा असंतृप्त वसीय अम्ल। असंतृप्त वसीय अम्ल पाया जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी, इनमें से कौन कमी, कौन सी की कमी होने से होने, निम्न में से कौन कमी से होने वाली बीमारी है? निम्न में से कौन कमी से होने वाली बीमारी है? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका तीन है, यहाँ पर स्कर्वी रोग है। स्कर्वी रोग है विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी है। तो आपसे यहीं पर पूछा गया था कि निम्न में से कौन कमी से होने वाली बीमारी है, तो स्कर्वी रोग है जो बीमारी है कमी से होने के कारण, किसकी कमी से? विटामिन सी की कमी से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आयोडीन की कमी से होता है। आयोडीन की कमी से होता है। आपका फ्रेंड्स सही आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी घेंघा रोग होता है। घेंघा रोग आपका सही आंसर हो जाएगा। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है मृतोपजीवी, क्या मृतोपजीवी किस पर निर्भर करते हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मृतोपजीवी किस पर निर्भर करते हैं? आपका फ्रेंड्स का आंसर होगा मृत और छह सामग्रियों पर। ऑप्शन नंबर आपका तीन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए धरती की सतह से भूस्थिर, धरती की सतह से भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई क्या होती है? आपको फ्रेंड्स बताना है धरती की सतह से भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई क्या होती है? आपका सही आंसर होगा छत्तीस हजार किलोमीटर। क्या? छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। नेक्स्ट आपके लिए वायुमंडल, धरती पर वायुमंडलीय वायु की उपस्थिति का कारण है। धरती पर वायुमंडलीय वायु की उपस्थिति का कारण है। आपका फ्रेंड सही आंसर होगा गुरुत्वाकर्षण बल है। क्या है? गुरुत्वाकर्षण बल है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है और रॉकेट को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने के लिए, रॉकेट को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने के लिए न्यूनतम प्रक्षेप्य वेग क्या है? आपको फ्रेंड्स बताना है रॉकेट को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने के लिए न्यूनतम प्रक्षेप्य वेग क्या है? आपका फ्रेंड सही आंसर होगा यहाँ पर ग्यारह किलोमीटर पर सेकंड, ग्यारह किलोमीटर पर सेकंड आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले बेहतरीन क्वेश्चन की। हमारी आकाश गंगा की आकृति कैसी होती है? हमारी आकाश गंगा की आकृति कैसी होती है? सभी फ्रेंड्स फटाफट से आंसर देंगे और अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि आपका जो कन्फ्यूज़न है वो यहाँ पर क्लियर हो जाए, ताकि आपकी एग्जाम के अंदर गलती ना हो। आपसे फ्रेंड्स पूछा गया है कि हमारी आकाश गंगा की आकृति कैसी होती है। आपका फ्रेंड्स सही आंसर होगा कुंडली, यहाँ पर कुंडलीकार होती है, कुंडलीकार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपसे पूछा गया है आधुनिक आवर्त सारणी खालिस्तान द्वारा प्रस्तावित की गई। आपको फ्रेंड्स बताना है कि आधुनिक आवर्त सारणी खालिस्तान द्वारा प्रस्तावित की गई। आपका फ्रेंड्स सही आंसर होगा मेंडलीफ, मेंडलीफ करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए आंतरिक आंतरिक संक्रमण तत्व तत्वों की कुल संख्या कितनी है? आंतरिक संक्रमण तत्वों की कुल संख्या कितनी है? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा अट्ठाईस तत्व हैं, अट्ठाईस आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस तत्व की विद्युत ऋणात्मकता सबसे उच्च होती है? निम्न में से किस तत्व की विद्युत ऋणात्मकता सबसे उच्च होती है? आपका बेहतरीन क्वेश्चन का बेहतरीन आंसर रहेगा आर्सेनिक, आर्सेनिक करेक्ट आंसर हो जाएगा, आर्सेनिक आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्न दिए तत्वों में से सबसे अधिक आयनिक ऊर्जा किसकी है? निम्न लिखित दिए गए तत्वों में से सबसे अधिक आयनिक ऊर्जा किसकी है? आप सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे हीलियम की है, हीलियम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए आपसे पूछा गया है सब्जियां खराब होती हैं क्योंकि उनमें किसकी मात्रा अधिक होती है? सब्जियां खराब होती हैं क्योंकि उनमें अधिक मात्रा किसकी होती है? वाटर की होती है, वाटर आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए टेबल शर्करा किस टैबलेट शर्करा किस प्रकार की शर्करा होती है? आपको बेटा इसके बारे में बताना है। वेरी गुड फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया बेहतरीन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि टेबल शर्करा किस प्रकार की शर्करा है? आपकी सुक्रोज शर्करा है, ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है नींबू किसके कारण खट्टा होता है? सभी फ्रेंड्स आंसर देंगे, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? नींबू किसके कारण खट्टा होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आप सब फ्रेंड्स का स्वागत है हमारे यदुवंशी सक्सेस पॉइंट परिवार में। जो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर आज पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि फ्रेंड्स आपके पास सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन वक्त पर पहुंच जाए। नींबू किसके कारण खट्टा होता है? आपका सही आंसर होगा सिट्रिक अम्ल के कारण नींबू खट्टा होता है। नींबू किसके कारण खट्टा होता है? आपका फ्रेंड सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो यहाँ पर डी है, सिट्रिक अम्ल। आपका सिट्रिक अम्ल है जो नींबू के अंदर पाया जाता है, टार्टिक अम्ल इमली और अंगूर के अंदर पाया जाता है, एस्कॉर्बिक अम्ल विटामिन सी का नाम है, रासायनिक नाम हो जाएगा, और आपका एसिटिक अम्ल है सिरके के अंदर पाया जाता है। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपसे फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है लार किसके पाचन में मदद करता है? आपको फ्रेंड्स बताना है लार किसके पाचन में मदद करता है? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका दो, स्टार्च। स्टार्च आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वेरी गुड फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया। सभी फ्रेंड्स कोशिश करें कि आप सभी क्वेश्चन का आंसर अपने कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि जब आंसर बताया जाए उस टाइम पर आपका कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाए। नेक्स्ट आपके लिए निम्नलिखित में से किस भाग में पाचन और श्वसन पाइप एक दूसरे को काटते हैं? निम्नलिखित में से किस भाग में पाचन और श्वसन पाइप एक दूसरे को काटते हैं? आपका फ्रेंड सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपकी ग्रास नली। ग्रास नली के अंदर फूड पाइप एंड आपकी विंड पाइप है, दोनों आपस में एक दूसरे को काटते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जिस वक्त आप खाना खाएं उस टाइम पर बोलते नहीं, बोलना नहीं चाहिए, क्योंकि आपकी कई बार सांस के साथ खाना है वो फूड पाइप से विंड पाइप में चला जाता है। फ्लोरेंस से फ्लोरेसेंट लैंप में चौक के उपयोग का उद्देश्य है। फ्लोरे फ्लोरोसेंट लैंप में चौक के उपयोग का उद्देश्य है। आपका फ्रेंड सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या, विद्युत धारा के प्रभाव को कम करना। विद्युत धारा के प्रभाव को कम करना इसका रीजन है जो आपके चौक का उपयोग किया जाता है। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। वस्तुओं में विद्युत चुंबकत्व गुण का कारण है। वस्तुओं में विद्युत चुंबकत्व गुण का कारण है। आपका फ्रेंड सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की वृत्ति या कक्षीय गति। ऑप्शन नंबर आपका तीन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे फ्रेंड्स पूछा गया है कि यहाँ पर विद्युत चालकता की क्वांटिटिव इकाई क्या है या फिर आपकी विद्युत चालकता की मात्रात्मक इकाई क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपके फ्रेंड्स दो यूनिट्स होती है, एक ऐसा यूनिट होती है, दूसरी आपकी क्वांटिटिव यूनिट होती है। तो आपसे यहाँ पर क्वांटिटिव यूनिट के बारे में पूछा है तो आपका सही आंसर हो जाएगा एम एच ओ मो। मो है जो आपकी विद्युत चालकता की क्वांटिटिव इकाई है। नेक्स्ट आपके लिए विद्युत तथा चुंबकत्व में संबंध किसने स्थापित किया? विद्युत तथा चुंबकत्व में संबंध किसने स्थापित किया? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा माइकल फराडे ने। किसने? माइकल फराडे ने। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपका नया क्वेश्चन है कि यहाँ पर चुंबकीय खालिस्तान क्षेत्र की एसआई इकाई टेस्ला है। हम लोगों ने अभी तक पढ़ रखा था कि टेस्ला है वो किसी चुंबकीय क्षेत्र में कौन सा क्षेत्र है जिसकी इकाई रहती है, और आपने आज बताना कि वो क्षेत्र कौन सा है कि चुंबकीय खालिस्तान क्षेत्र की एसआई इकाई टेस्ला है। आपका फ्रेंड्स चुंबकीय प्रेरण, चुंबकीय प्रेरण की एसआई इकाई क्या होती है? टेस्ला होती है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। भूपटल का प्रमुख भाग मुख्यतः निर्मित होता है। भूपटल का प्रमुख भाग निर्मित होता है। आपका फ्रेंड्स सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, ऑक्सीजन और सिलिकॉन से। ऑक्सीजन और सिलिकॉन से आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपटल में सबसे प्रचुर मात्रा में मिलने वाली धातु है। भूपटल में सबसे प्रचुर मात्रा में मिलने वाली धातु है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा एल्यूमिनियम है। एल्यूमिनियम आपकी सबसे ज़्यादा पाई जाती है। सेकंड नंबर पर कौन पाई जाती है? लोहा पाया जाता है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में मिलने वाला तत्व है? पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में मिलने वाला तत्व है। आपका फ्रेंड सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन आपका सही आंसर हो जाएगा। पृथ्वी पर सबसे अधिक प्रचुर मात्रा में मिलने वाला तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आइए बात करते हैं अगले बेहतरीन क्वेश्चन की जो आपकी स्क्रीन पर है। आपसे फ्रेंड्स पूछा गया है हेमेटाइज अयस्क के खालिस्तान खनिज है। हेमेटाइज अयस्क के खालिस्तान खनिज है। आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर दो सी लोहा, लोहा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। क्रोमाइट अयस्क के खनिज है। क्रोमाइट यहाँ पर क्रोमाइट अयस्क के या खनिज है आपका किसका है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा क्रोमियम। क्रोमाइट अयस्क है किसके? क्रोमाइट अयस्क के द्वारा क्रोमियम को प्राप्त किया जाता है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आपका ऑप्शन नंबर क्रोमियम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तिलचट्टा जल में जीवित नहीं रह पाता। तिलचट्टा जल में जीवित नहीं रह पाता क्योंकि उनका श्वसन अंग होता है। तिलचट्टा जल में जीवित नहीं रह पाता है क्योंकि उसका जो श्वसन अंग है वो ट्रिकिया होता है, यानी कि उनका खुला वातक तंत्र होता है, जिसकी वजह से वो पानी के अंदर सांस नहीं ले पाते हैं और जिसकी वजह से तिलचट्टा के पानी में गिरते ही मौत हो जाती है। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन किसकी सहायता से होता है? रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन किसकी सहायता से होता है? आप सभी फ्रेंड्स जानते हैं कि रक्त का, रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन हीमोग्लोबिन के द्वारा किया जाता है। हीमोग्लोबिन किसके अंदर पाई जाती है? आपकी आरबीसी के अंदर। और आरबीसी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इरेट, यहाँ पर इरेथ्रोसाइट्स के नाम से। इरेथ्रोसाइट्स आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए मछली में उपस्थित वायु कोश क्या है? मछली में उपस्थित वायु कोश क्या है? सभी फ्रेंड्स आंसर देंगे। इस बेहतरीन क्वेश्चन का बेहतरीन आंसर क्या होगा? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा जल स्थैतिक अंग। जल स्थैतिक अंग यानी कि आपका गिल्स के द्वारा मछली क्या करती है? सांस लेने का काम करती है। आपका दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। <clears throat> सामान्यतः मानव शरीर का लगभग कितना भाग ऑक्सीजन से बना है? सामान्यतः मानव शरीर का लगभग कितना भाग ऑक्सीजन से बना है? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा पैंसठ प्रतिशत। पैंसठ प्रतिशत आपका सही आंसर हो जाएगा। श्वसन क्रिया हेतु किसकी आवश्यकता होती है? श्वसन क्रिया हेतु किसकी आवश्यकता होती है? सभी फ्रेंड्स इस बेहतरीन क्वेश्चन का बेहतरीन आंसर अपने कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा ऑक्सीजन। श्वसन क्रिया का सबसे महत्वपूर्ण, श्वसन क्रिया हेतु सबसे महत्वपूर्ण या आवश्यक तत्व कौन होता है? आपका ऑक्सीजन होता है। ऑक्सीजन आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए नोट गेट खालिस्तान संचालित होता है। नोट गेट खालिस्तान संचालित होता है आपका फ्रेंड्स एकल ट्रांजिस्टर द्वारा। ऑप्शन नंबर आपका चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए सिलिकॉन एक खालिस्तान है। सिलिकॉन एक खालिस्तान है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। वेरी गुड फ्रेंड्स, आंसर दीजिएगा सिलिकॉन एक खालिस्तान है। सिलिकॉन बेटा क्या है? अर्धचालक है, सेमीकंडक्टर है, अर्धचालक है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्धचालक की प्रतिरोधकता तापमान बढ़ाने पर, अर्धचालक की प्रतिरोधकता तापमान बढ़ाने पर किस प्रकार प्रभावित होगी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बड़ा ही बेहतरीन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। सभी फ्रेंड्स इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे कि अर्धचालक की प्रतिरोधकता तापमान बढ़ाने पर किस प्रकार प्रभावित होगी। आपका फ्रेंड्स करेक्ट आंसर होगा घटेगी। आपका ऑप्शन बी घटेगी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए निम्नांकित में से किस एक के लिए डायोड का सामान्यतः उपयोग किया जाता है? निम्नांकित में से किस एक के लिए डायोड का सामान्यतः उपयोग किया जाता है? आपका फ्रेंड्स सही आंसर होगा दृष्टकारी का। किसका? दृष्टकारी यानी डीसी करंट का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट आपके लिए रेडियो सक्रियता, रेडियोधर्मिता की मात्रात्मक इकाई है, यानी कि यहाँ पर उसकी क्वांटिटेटिव यूनिट क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बैकरूल है। बैकरूल रेडियो सक्रियता की क्या है, क्वांटिटेटिव इकाई है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि बर्फ को बुरादा, बर्फ को बुरादा में पैक किया जाता है क्योंकि क्या रीज़न है जिसकी वजह से बर्फ़ को बुरादे के अंदर पैक किया जाता है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा कि बुरादा उष्मा का क्या होता है, कुचालक होता है, वो अपने अंदर से उष्मा को प्रभावित नहीं होने देता, जिसकी वजह से बर्फ़ है लंबे समय तक क्या, लंबे समय तक बर्फ़ पिघलती नहीं है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आपका ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले बेहतरीन क्वेश्चन की जो आपके स्क्रीन पर ये रहा। आपसे फ्रेंड्स पूछा गया है तपत जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि तपत जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि आपका रीज़न क्या रहेगा बेटा, क्योंकि इसकी विशिष्ट उष्मा क्या होती है, अधिक होती है, इसकी स्पेसिफिक हीट क्या होती है, ज़्यादा होती है। ऑप्शन नंबर आपका तीन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, रासायनिक अभिक्रिया की उष्मा किस पर निर्भर नहीं करती? रासायनिक अभिक्रिया की उष्मा किस पर निर्भर नहीं करती है? आपका फ्रेंड सही आंसर होगा उस पथ पर जिसमें अंतिम उत्पाद प्राप्त किया जाता है। रासायनिक अभिक्रिया की उष्मा किस पर निर्भर नहीं करती है, उस पथ पर जिस पर अंतिम उत्पाद प्राप्त किया जाता है। आपका ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा किस पर निर्भर करती है? दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा किस पर निर्भर करती है? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर अपने अपने तापमान पर, किस पर, उनका स्पेसिफिक हीट कितना है उस पर डिपेंड करता है। दो निकायों के बीच में ऊष्मा के प्रवाह की दिशा अपने अपने निकायों पर डिपेंड करती है। नेक्स्ट आपके लिए आपसे पूछा गया है वातावरण के अंदर क्षितिज ऊष्मा अंतरण को क्या कहा जाता है? वातावरण के अंदर क्षितिज ऊष्मा अंतरण को क्या कहा जाता है? आपका फ्रेंड सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक अभिवहन। अभिवहन आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन गर्म खून युक्त प्राणी है? निम्नलिखित में से कौन खरम यहाँ पर गर्म खून युक्त प्राणी है? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही होगा आंसर वेल। वेल आपका क्या है, वार्म ब्लडेड एनिमल है, जैसे छिपकली है, मेंढक है, सांप है, ये क्या होते हैं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल, यानी कि उनका खून क्या होता है, ठंडा होता है, लेकिन वेल का खून क्या होता है, गर्म होता है। सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है हीमोग्लोबिन में सम्मिलित धातु है। हीमोग्लोबिन में सम्मिलित धातु कौन सी है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा आयरन या फिर लोहा है जो हीमोग्लोबिन में सम्मिलित धातु है। ऑप्शन नंबर आपका तीन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए मनुष्य के लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल या चक्र अवधि कितनी होती है? यस फ्रेंड्स, आंसर दीजिएगा। मनुष्य के लाल रक्त कोशिका का जीवन चक्र या अवधि कितनी होती है? आपका फ्रेंड्स करेक्ट आंसर 120 दिन, 120 दिन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव रक्त का पीएच मान है। मानव रक्त का पीएच मान क्या होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है फ्रेंड्स? आपका 7.4, सभी फ्रेंड्स याद रखेंगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपसे पूछा गया है रक्त समूह अथवा रक्त वर्ग की खोज किसने की गई थी या किसके द्वारा की गई थी? आपको फ्रेंड्स बताना है। आपको फ्रेंड्स बताना है कि रक्त समूह या रक्त वर्ग की खोज किसके द्वारा की गई थी। आपका सही आंसर होगा लैंडस्टीनर और आपका बैंडस्टीनर के द्वारा। ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का सेशन। कैसा लगा आपको सेशन फटाफट से कमेंट कर दीजिए। जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास वक्त पर सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन पहुंच जाए। साथ ही आपको बता दें सुबह छः बजे Current affairs की क्लास, साढ़े छः लूसेंट स्पीडी का महासंग्रह, साढ़े आठ आपकी जनरल साइंस की क्लास, ग्यारह बजे आपकी रीजनिंग, आपके लिए यहाँ पर साढ़े बारह बजे रहेगी जीके की स्पेशल क्लास, आपके लिए दो बजे रहेगा General Awareness की क्लास, आपके लिए साढ़े पाँच बजे रहेगी जनरल साइंस की क्लास, सात बजे मॉक टेस्ट, सात बजकर पंद्रह मिनट पर General Awareness, नौ बजे आपका फिर से मॉक टेस्ट और नौ बजकर पंद्रह मिनट पर रहेगी आपकी यहाँ पर रिवीजन क्लास। प्रत्येक दिन की सभी क्लासेस के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।